हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो क्रिएटिव लाइफ स्टाइल। फ्रेंड्स, आज जो है मैं थोड़ी सी सफाई कर रही हूँ और यहाँ पर जो मैं मास्क लगाई हूँ ना, घबराइएगा नहीं, ये मत सोचिएगा हमें कोई तकलीफ़ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम सिंपल मास्क इसके लिए लगाए हैं क्योंकि मैं सफाई कर रही हूँ अरेका पाम की, इसमें बहुत ज़्यादा धूल जम गई थी और मुझे जो है ना धूल से है एलर्जी। मुझे ऐसे धूल जब ज़्यादा लग जाती है तो मुझे छींकें आने लगती हैं, जुकाम हो जाता है, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं मास्क लगा लूँ। वैसे मैंने ये मास्क अभी रेडी करा है, आप लोग को दिखाती हूँ मैं कैसे मैंने मास्क तैयार करा है। तो मैं जो हूँ, मैंने बनाया इसको, खुद ही पहन <laughs> लिया है और सोचा कि आपको भी दिखाते हैं कैसे बनाया। बहुत आसान तरीका है। वैसे दोस्तों लॉकडाउन जब ख़त्म भी हो जाएगा ना तो मास्क पहनना कंपलसरी है। देखिए मास्क की जगह तो और भी चीज़ें कैसे मुंह कवर कर सकता है, स्पेशली मुंह और नाक को हमें कवर करना है। तो जैसे आप जैसे लेडीज़ हैं, लेडीज़ अपना चुन्नी से, दुपट्टे से या फिर साड़ी के पल्ले से ढक सकती हैं नाक और मुंह, आराम है। जेंट्स हैं उनके पास अगर जेंट्स वाला बड़ा रुमाल हो उससे कवर कर सकते हो, या फिर जो अंगोछा या गमछा होता है ना उससे भी कवर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो था हमने आराम से बना लिया है ये मास्क, घर में ही जो पुराने कपड़े पड़े रहते हैं ना यूज़लेस, उन्हीं से बना लिया है, तो कई फ़ायदे हैं। यहाँ पर जो है मेरा स्केटियर भी ख़राब हो गया है, टूट सा गया है और अब मार्केट भी नहीं खुली है कि मैं दूसरा ले लूँ, तो मैं सोच रही हूँ ऐसे ही काम चला लूँ। इधर कई दिन से मेरे यहाँ आंधी काफ़ी आ रही थी, हल्की हल्की सी, जिससे काफ़ी डस्ट जम गई है। और फ्रेंड्स आप क्या कर रहे हो लॉकडाउन के समय, इस समय क्या कर रहे हैं, ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा। आपके वैरायटी ऑफ काम जान करके मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और वैसे तो मैं भी काफ़ी काम कर रही हूँ, लेकिन हो सकता है आप लोग जो कोई काम बताओ उसमें मुझे भी कुछ इंटरेस्ट आ जाए, मैं भी सोचूं करने के लिए। तो आप जो है प्लीज़ शेयर करिएगा मेरे संग क्या क्या काम हो रहा है। फ्रेंड्स ये जो घर में वेस्ट कपड़े होते हैं ना, तो इनको तो हम लोग बहुत ढंग से यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें एक मास्क जो लेटेस्ट है जिसकी बहुत ज़रूरत आगे आने वाली है, उसको ज़रूर बनवा लीजिए। देखिए आपको ज़रूरत नहीं है कोई बात नहीं, आप किसी को दे दीजिएगा, क्योंकि बहुत लोग हैं जिनके पास जो है सिलाई कढ़ाई जो नहीं कर सकते हैं, जिनको मास्क बनाना नहीं आता है, तो वो कर सकते हैं। वैसे तो बिना सिले हुए भी मास्क बनते हैं, लेकिन यहाँ पर हम सिले हुए बता रहे हैं क्योंकि आप जिसको दोगे तो वो हमेशा उसको कंफर्टेबली यूज़ करता रहे, इसलिए। ये देखिए काफ़ी शाइनिंग आ जाती है पेड़ में अगर पानी वानी डाल के ठीक से साफ़ कर दो। और पानी जो है ना कई बार डालिएगा, एक दो बार डालोगे ना तो ऊपर से जो मिट्टी है वो नीचे वाली पत्तियों में गिर जाती है, तो वहाँ धब्बे धब्बे से आ जाते हैं। तो ऊपर से करिए पानी, फिर नीचे से करिए। चलिए हम मास्क हटा लेते हैं <laughs> और फिर आपको दिखाते हैं कि हमने क्या-क्या मास्क, बहुत ढेर सारे मास्क रेडी कर लिए हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये वही वाली बेडशीट से बनाया है जिससे कि मैंने योगा मैट बनाई थी। ये बेडशीट का कपड़ा जो है बहुत अच्छा है, कॉटन कपड़ा है, बहुत अच्छा है। तो बचा हुआ था तो मैंने कहा बना लेते हैं। और दूसरा जो है ये वाला मेरे सलवार का था, सलवार में जो था नई सलवार थी, उसमें ना तार का खोचा लग गया था, तो मैंने सोचा कि चलो अच्छा पोर्शन निकाल करके बना लेते हैं। और बहुत तरह तरह के अलग अलग साइज़ के बनाए हैं। और दोस्तों क्या है ना कि अब इन सब चीज़ों से क्या होता है कि कई फ़ायदे हैं। एक तो मेरे घर का जो वेस्ट सलवार थी वो यूज़ हो गई, क्योंकि वो किसी के मतलब की नहीं थी। और ये मतलब एक आप इसको यूज़ कर सकते हो बहुत तरीक़ों से। और साथ में जो है ना आपका समय का भी बचत होगी। जैसे हम लोग जो टाइम हर टाइम मोबाइल चलाते हैं या बहुत बातें करते हैं, तो उससे आप यूटिलाइज़ भी कर सकते हो और दूसरे की कहीं ना कहीं हेल्प मिल जाएगी दूसरे को। तो ये मेरे जो है कम से कम फिफ्टींथ फिफ्टीन सॉरी मैंने मास्क रेडी कर लिए हैं। सेवन एक डे में करें, सेवन दूसरे दिन में मैंने करे हैं। तो चलिए थोड़ा सा आपको प्रोसेस भी बताते हैं कि मैंने किस तरीके से मास्क बनाया है। इसके लिए कपड़ा मैंने एक गहरा यूज़ करा है, थोड़ा सा देखिए मोटा कपड़ा रहे ना ज़्यादा अच्छा है, कॉटन का देखिए। तो ये सलवार का कपड़ा काफ़ी अच्छा था मेरा, तो इसी को मैंने ले लिया है। नौ इंच भी ले सकते हैं, दस इंच भी ले सकते हैं। तो मैं दस इंच का बनाती हूँ ताकि इसी में सिलने वाला साइज़ भी आ जाए, सिलाई के लिए भी कपड़ा इसी में इंक्लूड कर लिया है। यहाँ पर पाँच इंच भी ले सकते हैं, छः इंच भी, लेकिन हमने छः इंच लिया है। मतलब थोड़ा छोटा बनाना हो तो पाँच ले लीजिए, नौ पाँच का कर लीजिए, लेकिन हम थोड़ा बड़ा बनाएंगे तो मैंने जो है ये दस और छः का ले लिया। इसमें जो है एक एक सेंटीमीटर हर तरफ से सिलाई में चला जाएगा, मोड़ते हैं ना, फोल्ड करते हैं उसी लिए। तो आप घर में अगर आपकी टी शर्ट पड़ी है, बनियान पड़ी है, या कोई भी मोटी, थोड़ा सा मोटा कपड़ा रहे, थोड़ा बहुत पतला ना रहे, चुन्नी वाला कपड़ा नहीं, बहुत पतला नहीं, कॉटन की जो चुन्नी आती है उसको आप डबल करके वैसे बना सकते हो उसको भी। अब इस तरीके से देखिए इसको फोल्ड कर देते हैं किनारे से ये, ताकि उधड़ा उधड़ा ना रहे। हाथ से भी सिल सकते हैं इसको, तुरपाई कर लीजिए हाथ से, लेकिन हमने तो मशीन चला ली है अपनी और अब साइड से सिल दे रहे हैं। साइड को बाद में सिलना है ताकि ये नारे की तरह बन जाए, जैसे नारा डालते हैं ना हम लोग सलवार में, उस तरीके से नेफा बन जाए, जो नेफा कहते हैं इसमें आर पार डाल दीजिए ये ऐसे ये। तो इसको भी हम यहाँ पर मशीन चला लेते हैं अपनी। ये हो गया है। और फ्रेंड्स अगर आपके पास लास्टिक हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मेरे पास लास्टिक नहीं है तो मैं इस तरीके से लंबी सी डोरी बना ले रही हूँ। सेम वैसे ही बना रहे हैं जैसे नारा बनता है ना, बिल्कुल सेम वैसे ही बना रहे हैं। और लंबी सी बना ले रहे हैं क्योंकि हमें तो काफ़ी सारे अभी मास्क बनाने हैं, तो इकट्ठा मैं डोरी बना ले रही हूँ, फिर काट काट के लगाती रहूँगी। ये यहाँ पर जो है मैंने सात आठ इंच ले लिया है, एक डोरी काट ली है उसी में से। तो इसको देखिए ऐसे डाल दे रहे हैं जैसे नारा डाला जाता है ये, सेम तरीके से। अगर आपके पास घर में जो हम लोग रबड़ बैंड लगाते हैं ना, वो थोड़ी मज़बूत वाली, अच्छी वाली, सेम कलर की हो तो वो भी लगा सकते हैं। लेकिन वो हमें अच्छी नहीं लग रही थी, इसलिए मैंने इसको नहीं लगाया, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की भी थी मेरे पास। ये मुझे ज़्यादा बेटर लग रहा है। हाँ इलास्टिक वाइट वाली मिल जाए तो अच्छा है। अब इसको आप सिल भी सकते हो या यहाँ पर इसको और थोड़ा बड़ा बना दोगे ना तो ऐसे गांठ लगा कर के भी पहन सकते हैं। लेकिन हम जो है इसको सिल देंगे यहाँ से। सिल देना मुझे ज़्यादा बेटर लगता है यहाँ से ये, ताकि ये गिरेगा भी नहीं, अपनी जगह पर फिक्स हो जाएगा। कुछ इस तरीके से देखिए आ गया है ये। बहुत तरह तरह के डिज़ाइनदार मास्क बनते हैं, ये मुझे देने हैं सबको, तो मैंने सिंपल ढंग से ही बनाए हैं। डिफरेंट शेप्स, डिफरेंट साइज़ के हैं, ताकि जिसको जो ज़रूरत वो रहे ले ले। अलग अलग साइज़ में इसीलिए कोई छोटा है कोई बड़ा है, तो सब अपने हिसाब से ले लेंगे। देखिए अपने घर में वेस्ट जो भी आपके पास कपड़े वगैरह हैं, अगर आपके पास समय खाली है तो आप प्लीज़ ज़रूर बना दो। कई फ़ायदे हैं, एक तो आपके वेस्ट कपड़े का भी हिलने लग गया आपका, दूसरा आपने जो है अपनी ज़रूरत की पूर्ति कर ली मास्क बना करके, तीसरा थोड़ा मोबाइल से कुछ डिफरेंट काम कर लोगे आप इस समय। तो इस तरीके से दोस्तों मास्क तैयार करिए और जो भी ज़रूरतमंद है उसको दे दीजिए। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।